WhatsApp पर अफवाहों वाले मैसेज की भरमार, बच्चा चोरी के नाम पर भीड़ का अंधा अत्याचार। देश भर में अफवाह के नाम पर उनतीस लोगों की मौत। उनतीस मौतों के बाद जागी सरकार। सरकार ने WhatsApp को दी चेतावनी। अफवाह वाले मैसेज रोकने का सिस्टम बनाने को कहा। सरकार की चेतावनी के बाद हरकत में आया WhatsApp. अफवाह रोकने के लिए बदलाव का किया वादा। अफवाहों का अड्डा बनने से बच पाएगा WhatsApp. आज की बड़ी खबर में चर्चा इस बात की कि WhatsApp में अफवाहों के चलते कहीं हम हिंदुस्तान से लिंचिस्तान तो नहीं बन गए हैं। यह अपने आप में बहुत गंभीर मुद्दा है। आपको जुड़े रहना होगा मेरे साथ और आप जानेंगे इस कार्यक्रम के दौरान कि अपने आप में कितना गंभीर मुद्दा है, किस तरह से हमारे देश की अस्मिता को तार-तार कर रहा है। अगर आज यह मुद्दा हमने आपके सामने नहीं रखा, नहीं उठाया, तो देश के प्रति जो हमारी जिम्मेदारी है ना, उसके प्रति हम नाकाम साबित होंगे। अगर आज इस मुद्दे को गंभीरता से नहीं लिया गया तो सही मायनों में देश के प्रति हम जो अपनी जिम्मेदारी है उससे हम पूरी तरह से नाकाम साबित होंगे। जी हां, खोखले दावे जो किए जाते हैं ना देशभक्ति के, सही मायने में आज WhatsApp के जरिए जो अफवाह फैलाए जा रहे हैं, जिसके चलते उनतीस लोगों की जानें जा चुकी हैं। और क्या आप जानते हैं कि इससे देश में, देश की अस्मिता दुनिया भर में किस तरह से तार-तार होती जा रही है? और इन Social Media की अफवाहों ने देश को कहां से कहां पहुंचा दिया। WhatsApp, Facebook पर बच्चा चोरी को की अफवाह की घटनाओं ने इतना भयावह रूप ले लिया है कि जो भीड़ है वो भेड़िया बन गई है। जी हां, यह देश भीड़तंत्र हुआ करता था, मगर अब भेड़तंत्र हो गया है कि क्योंकि हमें WhatsApp के जरिए हांक दिया जाता है, हमें जो सिखाया जाता है हम मान जाते हैं और उसके चलते हम लोगों की जान ले लेते हैं। ना हमें कानून की परवाह होती है, ना संविधान की परवाह होती है, और भीड़ यह फैसला कर देती है। सोचिए आप सड़क पर जा रहे हो और आपके बारे में एक अफवाह फैला दी जाए और भीड़ आपको पकड़ के मार दे। हो भी यही रहा है, यह सोचने की बात नहीं है। मेरे पीछे यह है आपका मोबाइल फोन और इस पर अफवाह फैला दी जाती है। बेकसूर मारे जा रहे हैं, बेकसूरों की जान एक तरफ, मगर दूसरी तरफ देश की अस्मिता के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है। क्यों इस तरह के मैसेजेस आगे बढ़, बढ़ाए जा रहे हैं? ये देखिए तस्वीरें आपकी। और अगर ये सिर्फ एक राज्य तक सीमित होता तो बात समझ आती। महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, फिर गुजरात, फिर गुजरात और उत्तर प्रदेश। आप देख रहे हैं इन तमाम राज्यों में, हमने आपको असम नहीं बताया, आप जानते हैं कि असम में भी ऐसे ही अफवाह के चलते मार दिया गया था दो लोगों को जो गोवा से आए थे। हर राज्य में मानो यह अपने आप में एक जहर फैलाया जा रहा है। यह कैसी सोच है, यह कैसी विचारधारा है जिसके चलते एक अफवाह फैलाई जाती है और बेकसूर को मार के खत्म कर दिया जाता है। क्या यह तस्वीर आपको गौरवान्वित करती है? क्या खुद के भारतीय होने पर आप अपनी छाती ठोक सकते हैं जब आप ऐसी तस्वीर देखते हैं? सरकार अब जाकर जागी है, मगर यह सवाल उठना भी लाजमी है, यह सवाल उठना भी लाजमी है कि अगर WhatsApp के जरिए यह अफवाह फैलाई जा रही है तो क्या इसमें कोई राजनीतिक हित है? आप देखिए, इस तरह से एक झूठ फैलाया जाता है, इस तरह का मैसेज फैलाया जाता है और उसके बाद भीड़ का भेड़िया चेहरा सामने आ जाता है। हम भेड़िया बन गए हैं क्योंकि WhatsApp पे अफवाहों के जरिए हमें हाक दिया जाता है। यह है, यह है हकीकत, यह है हकीकत प्रजातंत्र की जो अब हो रही है। जैसे कि हमने कहा कि अगर आज इस मुद्दे पर आप चिंता नहीं करेंगे और इस मुद्दे को हम आपके सामने नहीं लाएंगे तो देश के प्रति हम अपनी जिम्मेदारी में पूरी तरह से नाकाम साबित होंगे। और देखिए अब तक कितनी मौतें हो चुकी हैं आपके सामने। देश को शर्मसार करने वाली ये तस्वीर, 10 महाराष्ट्र, 2 पश्चिम बंगाल, 4 त्रिपुरा, 2 असम, 9 राज्यों में बच्चा चोरी की अफवाह, तेलंगाना में 2। आप देख रहे हैं कि यह एक ऐसा खौफ है, ये एक ऐसा कैंसर है। मध्य प्रदेश एक, ये एक ऐसा कैंसर है जो पूरे देश में फैलता जा रहा है। गुजरात और क्या आप जानते हैं कर्नाटक, ये तमाम ऐसे राज्य हैं जो देश की अस्मिता हैं। हर राज्य वैसे देश की अस्मिता है, मगर ये तमाम राज्य हैं जो इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशंस हैं, यानी कि दूसरे देशों से लोग आकर आपके देश में पैसा लगाते हैं इन राज्यों में खास तौर पर। मगर ये राज्य की जनता किस तरह का संदेश दे रही है और नाकाम नाकारा सरकार इस पर काबू पाने में पूरी तरह से नाकाम साबित हुई है। सच तो यह है कि WhatsApp पर जो अफवाह की पूरा एक तंत्र है उसमें सियासी दलों का भी योगदान है। आपने देखा, यह है उसका सबसे जघन्य स्वरूप, उसका सबसे कुरूप चेहरा। यह बदनुमा चेहरा क्या हमारी नियति बन जाएगा? आज सवाल आपको खुद से पूछना है कि अगर WhatsApp पे इस तरह से नफरत भरे मैसेजेस फैलाए जाएंगे तो इससे फायदा किसको है? ये किस सियासी सोच के चलते हम आगे बढ़ रहे हैं? और अब हम आपको बताते हैं कि भारत सरकार ने संपर्क किया है WhatsApp से। अब WhatsApp क्या करने जा रहा है, WhatsApp जो कि इस मामले में कंपनी है, वो क्या करने जा रही है, उस पर हमें गौर करना होगा। वो हम आपको सिलसिलेवार तरीके से बताएंगे। मेरे पीछे आप देख सकते हैं मोबाइल फोन है जिसमें WhatsApp है। लोगों को कंट्रोल देना ताकि वो सुरक्षित रहें। दो रणनीति पर काम किया जा रहा है, लोगों पर इसका कंट्रोल। WhatsApp के दुरुपयोग को रोकना बहुत मुश्किल होने वाला है, इतना आसान नहीं होने वाला है, क्योंकि आपको फैसला करना है कि आप ऐसी अफवाहों पर विश्वास करेंगे कि नहीं। WhatsApp के दुरुपयोग को रोकना क्योंकि इसका इस, इसकी शुरुआत यकीनन सरकार की तरफ से है, मगर आप जो आम जनता हैं, यह आपको फैसला करना है कि क्या आप इसी तरह से किसी भी खबर पर एतबार कर लेंगे। यह एक बहुत बड़ा मुद्दा है। हम आपको बता दें कि यह मुद्दा, इसको सरकार ने आखिरकार गंभीरता से लिया क्योंकि पिछले काफी अरसे से जारी है। अब देखना है कि सरकार जो अपनी तरफ से कोशिशें कर रही है वो कितनी कारगर साबित होती हैं। क्या कह रहे हैं केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद, आइए सुनते हैं।
WhatsApp को हमने एक नोटिस की थी मेरे विभाग से। कई जगह लाइंचिंग की हुई है, लिंचिंग की हुई है, कभी बच्चों के लिफ्टर्स के नाम पर कुछ जवानों की हत्या की गई और इसे हम उचित नहीं मानते थे। और यह भी हमें मालूम हुआ कि इन पूरी घटना में WhatsApp के डिसइंफॉर्मेशन मैसेज ने एक बड़ा प्रोवोकेशन और इंस्टिगेटर का काम किया था। ये बात मैं बहुत ही स्पष्ट रूप से कहना चाहता हूं, उनको जिम्मेवार भी रहना है, उनको उत्तरदायी भी रहना है और उनको सावधान भी रहना है। अगर उन्होंने कोई प्लेटफॉर्म क्रिएट किया है तो प्लेटफॉर्म का दुरुपयोग नहीं हो, इसमें उनकी भी उतनी जिम्मेवारी है। <clears throat> आप ये नहीं कह सकते कि हमने बना दिया अब हम क्या करें। मुझे खुशी है कि कल शाम को नोटिस गई थी उनको, उनकी, और उन्होंने कैलिफोर्निया से हमें जवाब भेजा है। उन्होंने एक जो बात कही है कि लास्ट उन्होंने एक सेटिंग लॉन्च किया है कि administrator can decide who gets to send the messages. और दूसरा कि उन्होंने ये भी इंडिया के लिए एक नया लेवल शुरू कर रहे हैं कि अगर मैसेज कोई फॉरवर्ड करता है बिना समझे और पढ़े, जिसे कंपोजर ऑफ मैसेजेस कहते हैं, इसको कैसे रोका जाए। उन्होंने हमें एक आश्वस्त किया है कि they will use machine learning to identify block recirculation of message on the WhatsApp.
राजनीतिक दल भी अपनी जिम्मेदारी से नहीं बच सकते हैं। आप जानते हैं कि सियासी दल अपने प्रोपेगेंडा के लिए WhatsApp के जरिए अफवाहें फैलाते हैं लोगों के खिलाफ, उन लोगों के खिलाफ जिनसे वो इत्तेफाक नहीं रखते हैं, और इसकी ढेरों मिसालें आपके सामने हैं। पत्रकारों को, एक्टिविस्ट को, उन राजनीतिक लोगों को जो आपकी विचारधारा से इत्तेफाक नहीं रखते, उन्हें टारगेट किया जाता है। क्या यह हकीकत नहीं है? क्या सियासी दल इससे दूर रह सकते हैं? रविशंकर प्रसाद जिस पॉलिटिकल पार्टी से आते हैं, क्या वो इस बात से खुद को दूर रख सकते हैं? ये तमाम मुद्दे हैं जिसे संबोधित किए जाने की जरूरत है और जनता को भी जागरूक होना पड़ेगा।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।